तो दोस्तो एथर का इंडियन मार्केट में 10 साल पूरा हो गिया है और इस खुशी में एथर ने इंडियन मार्केट में लांच कर गिया है एक ब्रैंड न्यू इलेक्रिक स्कूटर और इस स्कूटर का नाम है एथर 450 Apex लेकिन इसके वज़े से आपको थोड़ी सी कम खुशी ह रखती है क्योंकि इसका प्राइस जो है काफी महेंगा रखा गया है अब प्राइस की बात तो हम लोग बाद में करेंगे लेकिन सबसे पहले जान लेते कि इस इलेक्रिक स्कूटर में नया क्या है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस इलेक्रिक स्कूटर की मोटर के बारे म अब motor क्योंकि बड़ी है तो जाइड सी बात है कि इस scooter का top speed भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी तो ether 450fx का top speed है 100 km per hour की मुझे पर ether 450x जो कि पहले आती थी उस scooter का top speed था 90 km per hour अब motor क्योंकि बड़ी लगाई गई है तो hitting भी इस motor का ज़्यादा होगा युकि power भी motor का काफी जादा है लेकिन ether का कहना यह है कि motor जितनी जल्दी गरम होगी उतनी जल्दी थंडी भी हो जाएगी लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ कि कोई भी electric vehicle में जब motor थोड़ा सा गरम हो जाता है तो उसका power में थोड़ा सा drop हमें देखने को मिलती है अब ether 450 apex की खास बात यह है कि इस गाड़ी के अंदर आपको warp plus mode दिया गया है और अभी तक जो ether 450X आती थी उसमें आपको warp mode देखने को मिलता था लेकिन इसका जो apex version है इसमें आपको warp plus mode देखने को मिल रही है और यह जो warp plus mode है यह इस electric scooter को काफी तेज बना देती है 40-100 kmph की speed यह बिलकुल मखन की तरह उठा देती है और 0-40 kmph की speed यह scooter सिर्फ 2.9 seconds में achieve कर लेती है एक और खास बात जो कि आपको ether 450 apex में मिल जाती है वो है zero lag मतलब अगर मैं आपको 125cc का कोई petrol scooter का example दू तो उसमें जब आप race देते हो तो वहाँ पे tire घुमने का जो time होता है वो approximately 400 milliseconds का होता है लेकिन ether 450 apex में इसको काफी जादा कम कर दिया गया है आप जब इस scooter को race दोगे त तो approximately 90 millisecond के अंदर इसका tire जो है वो घुम जाएगा और ether का यह कहना है यह इंडिया का सबसे पहला electric scooter है जिसमें आपको इतना कम power lag देखने को मिलती है और एक चीज जो इसके अंदर है वो है magic twist अब आप पूछोगे कि यह क्या चीज है तो भाई देखो यह सिर नाम बगला ह पहली जो ether 450X में regenerative braking आ दी थी यह वही technology पर best है लेकिन कोई भी electric scooter में जो regenerative braking होती है वो 80-100% के बीच काम नहीं करती है लेकिन ether 450 Apex के अंदर आपको 100% में भी regenerative braking का option देखने को मिल जाएगी और इसी technology को ether ने magic twist का नाम दिया है चली आप बात कर लेते उस चीज के बारे में जिसका कोई भी electric vehicle में सबसे ज़्यादा importance होती है और वो है range और range का direct connection है battery के साथ तो Apex के अंदर आपको 3.7 kilowatt hour का एक battery pack देखने को मिल जाती है यह वही same battery pack है जो की ether 450X के अंदर आती है लेकिन इस scooter का जो IDC range है वो ether 450X से ज़्यादा है ether 450X के अंदर आपको 157 km की IDC range देखने को मिल जाती है अब आप पुछोगे कि सेम battery pack से ज़्यादा range कैसी आ रही है तो software की मदद से electric vehicle में थोड़ी सी उपर नीचे किया जा सकता है राइडिंग मोड्स की बात करें तो ether 450X के अंदर आपको चार राइडिंग मोड्स देखने को मिल जाती है पहला है eco mode डूसरा है ride mode तीसरा है sport mode और final mode है warp plus mode charging time के अगर बात करें तो ether 450 apex को आपको 0-80% चार्ज करने में 4 hours 30 minutes का टाइम लगने वाली है और 0-100% चार्ज करने में 5 hours 45 minutes का charging time लेती है boot space के अगर बात करें तो 22 liter का boot space आपको ether 450 apex scooter में देखने को मिल जाती है अब suspension के अगर बात करें तो इस scooter में आपको front के अंदर आपको telescopic suspension देखने को मिल जाती है वहीं पर rear suspension की बात करें तो rear में आपको mono shock suspension देखने को मिलती है Ather scooters हमेशा अपने अच्छे brakes के लिए जाना जाता है Ather Viber की disc brakes यूज़ करती है जो की पुड़े वर्ड में अपने braking के लिए काफी जाधा famous है और ये disc brake जो है वो काफी अच्छी quality का होती है Ather 450 Apex में आपको front के अंदर 200 mm का disc brake देखने को मिलती है जबकि rear के अंदर आपको 190 mm का disc brake देखने को मिलती है Weight की अगर बात करें तो Ather 450 Apex का weight है 111.6 kg और seat height आपको 780 mm का देखने को मिल जाती है Ground clearance की अगर बात करें तो 170 mm का मिलती है और wheel base आपको 1296 mm का देखने को मिल जाती है चलिए अब अगर Ather 450 Apex की delivery की बात करें तो March 2024 से इस scooter की delivery स्टार्ट होने वाली है और इस scooter का test rate अगर आपको चाहिए तो फरबड़ी तक का आपको weight करना पड़ेगा क्योंकि ये जो scooter है ये फरबड़ी तक आपको Ather के dealership पे मिलने वाली है चलिए आप सबसे important इसका price के बारे में अगर बात करें तो इसका price काफी ज़दा मेंगा रखा गया है 1,88,999 रुपीज इसका एक शुरूम price है लेकिन ये बात Ather को भी पता है कि ये एक limited edition scooter है और ये scooter काफी कम sale होने वाली है और on-road price के अगर बात करें तो इस scooter का price 2,20,000 से लेकर 2,30,000 रुपे तक जा सकती है तो ये electric scooter Ather की तरब से आने वाला सबसे महंगा electric scooter है तो आपको कैसा लगा Ather Apex electric scooter कमेंट पर ज़रूर बताए और अगर आपको information अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक को चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाए मिलता है ऐसी किसी ने वीडियो में तब तक के लिए good bye and take care